सब्सक्राइब कीजिए मार्क क्यूटोरियल यूट्यूब चानल को और प्रेस कीजिए इस बेल आइकन को ताकि आप मिल सके हमारे लेटेस्ट विडियोस सबसे पहले देर फ्रेंड्स इस विडियो में आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि कैसे आप पर्टिकिलर यूजर के लिए लेजर क्रियेशन और मॉडिफिकेशन बैन कर सकते हैं तो इसके लिए सूपरवाइजर मास्टर से पासवर्ड्स और पार्स से ऑपरेटर्स पर आएंगे देन यूजर सेलेक्ट करेंगे जिसके लिए आप लेजर क्रियेशन और मॉडिफिकेशन बैन करना चाहते हैं जैसे हम यूजर टू सेलेक्ट करते हैं और एंटर की प्रेस करेंगे फिर सर्च इन आल पर आएंगे और यहाँ लेजर सर्च करके अक्सिप्ट कर देंगे तो आपको यहाँ option मिलेगा ledger y create and modify, create, debtors ban, no, तो अब जैसे कि हम चाहते हैं कि यह user यानि user 2 ना तो ledger create कर पाई और ना ही modify कर पाई, तो इसके लिए यहाँ से end select करेंगे और escape की press करके changes को save कर देंगे, और save होते ही यहाँ show हो जाएगा कि user 2 की parts change हो गई है, अब escape की press करते हैं और yes करते हैं, इसके बाद अब जिस user के लिए parts change हो गई हैं, वो user control plus you press करके re-login करेंगे, और फिर इसके बाद अब जब यह user ledger create करते हैं या modify करते हैं, तो आप देखींगे इस तरहां से alert show होगा, you are not authorized to use this option, that means कि अब यह user ना तो ledger create कर सकता है और ना ही modify कर सकता है, तो इस तरहां से आप video में दिखाए गए process को follow करके particular user के लिए ledger creation और modification बैन कर सकते हैं, thanks for watching.